PBKS vs KOL second T twenty IPL match, Punjab Kings versus Kolkata Knight Riders second T twenty IPL match जो कि खेले जाने वाला है। और गाइज ये वाला मैच इस इंडियन प्रीमियर लीग आईपीएल 2023 का सेकंड टी ट्वेंटी मैच है, जो कि के एक्स आई पी वर्सेस के के आर मतलब Kings 11 Punjab versus Kolkata Knight Riders के बीच खेला जाएगा। और अपन इस वीडियो में गाइज डिटेल में बात करेंगे इस मैच के बारे में। और गाइज ये वाला मैच इस आईपीएल 2023 का काफी इंटरेस्टिंग मैच है, क्योंकि अगर मैं पंजाब किंग्स की तरफ से बात करूं तो काफी बदलाव गाइज वो इस वाले मैच में करने वाला है जो लास्ट सीजन गया था, और इस वाले सीजन में कई प्लेयर्स हैं जो इनकी टीम में जुड़ने वाले हैं। तो अपन इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे कि क्या प्लेइंग 11 आज के मैच में किंग्स 11 पंजाब यानी पंजाब किंग्स की रहने वाली है। साथ में अपन बात करेंगे कोलकाता नाइट राइडर्स की क्या प्लेइंग 11 रहने वाली है, क्या रसेल आज का मैच खेलेंगे, क्या सुनील नारायण खेलने वाले हैं, क्या लियाम लिविंगस्टोन ये वाला मैच खेलेंगे। मतलब बहुत सारे प्लेयर्स हैं जो आज का मैच खेल सकते हैं और कई प्लेयर है जो शायद आपने अभी तक अपनी टीम में ले रखे हैं, बट मेरा वीडियो देखने के बाद आप उसको ड्रॉप करोगे क्योंकि वो ये वाला मैच नहीं खेलने वाले। साथ में अपन बात करेंगे कि कौन से ग्राउंड पे ये मैच खेला जाएगा, किस तरीके का वेन्यू स्टैट्स रहेगा, मतलब पिच किस तरीके की रहेगी, बैटिंग पिच रहेगी, बॉलिंग पिच रहेगी, बॉलर्स में भी क्या फास्ट बॉलर्स को हेल्प मिलेगी या फिर स्पिनर्स को हेल्प मिलने वाली है। साथ में अपन देखेंगे ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि जो भी भाई वीडियो देख रहा है उनका सपना है ग्रैंड लीग विन करना। तो गाइज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा ग्रैंड लीग आप आज के मैच में किस तरीके से विन कर सकते हैं, वो कौन से प्लेयर है जिनको आज के मैच में आपको ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से रखना ही रखना है, उसके बारे में बात करें। साथ में अपन देखेंगे जब दोनों टीमें आपस में खेलती है तब इनके प्लेयर्स का क्या स्टैट्स रहता है, जिस ग्राउंड पे ये मैच खेला जाएगा उस ग्राउंड पे क्या वेन्यू स्टैट्स रहेगा, क्या प्लेयर बैटल रहेगी, कप्तान और वाइस कप्तान के लिए कौन रहेगा। मतलब आपके दिमाग पे गई जो भी क्वेश्चन चल रहे हैं ना, उन सभी के आंसर आप लोगों को पता है मैं देने वाला हूं, क्योंकि गाइस इस वाले चैनल पे आपको क्वालिटी के साथ बेस्ट कंटेंट हमेशा मिलेगा। अगर आप इस पूरे आईपीएल में मेरे साथ जुड़े रहेंगे तो आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा। और मैं गाइस उन सभी भाइयों को सबसे पहले मुबारकबाद देना चाहूंगा जिन्होंने इस वीडियो को सबसे पहले आके लाइक किया, comment किया और गिव अवे विन कर लिया। तो आप भी अपने नेक्स्ट वीडियो में आप भी सबसे पहले आके लाइक करें, comment करें, बट पूरा वीडियो और लास्ट तक देखें जब भी आप विन कर पाओगे। तो गाइज आप सभी भाइयों का Sure Expert Support फैमिली में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और एज ए छोटे भाई के नाते आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप इस यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए या पहले भी आ चुके हैं, बट अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाके बेल आइकन की घंटी दबाएं, ऑल प्रेस करें ताकि आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे।
और साथ में गाइस आप लोगों को बता दूं, अगर आप इस वाले मैच में इन्वेस्टमेंट करने के मूड में नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में खेल के भी विन कर सकते हैं इस वाले मैच को, वो भी रियल कैश। तो वो कैसे आप विन कर सकते हैं उसके लिए आपको पूरा वीडियो लास्ट तक देखना है, आपको हर चीज मैं समझा दूंगा, बट पूरा वीडियो देखना गाइस आपके लिए एक एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है। और लाइक में बिल्कुल कंजूसी मत करना, आप लाइक दीजिए, मैं आपको वर्क करके दूंगा जहां पे आपको विनिंग होगी। तो PBKS vs KOL second T twenty IPL match ये खेला जाएगा गाइस पंजाब के होम ग्राउंड, मतलब Punjab cricket association IS Bindra stadium Mohali में। और यहाँ पे गाइस किस तरीके का पिच रहने वाला है उससे पहले गाइस मेरा एक टेलीग्राम चैनल है Sure Expert Support, जो आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा। ये Telegram channel sure expert support इसलिए बनाया गया है ताकि मेरे सभी भाई मेरी जैसे विनिंग कर पाए, और उसके लिए आपको विनिंग टीम मिलेगी यहाँ पे हर मैच की टॉस के बाद, तो आप जरूर से इसको ज्वाइन कर लेना। कैसे ज्वाइन करना है आपको यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन और comment, comment और डिस्क्रिप्शन सेक्शन में सबसे टॉप पे पिन किया हुआ लिंक दिखेगा, उस लिंक पे क्लिक करके आपको टेलीग्राम पे आना है। वहां पे आपको हर मैच की बिल्कुल फाइनल टीम मिलेगी, क्योंकि गाइस टीम में अभी भी दिखाऊंगा आपको, बट हो सकता है कई प्लेयर उसमें ना खेले, इंजर्ड हो जाए, कई बार टॉस के अकॉर्डिंग भी टीम बनानी पड़ती है, तो आपको फाइनल टीम के लिए Telegram sure expert support join करना ही पड़ेगा। और कैसे ज्वाइन होगा, comment और डिस्क्रिप्शन में लिंक है, बस क्लिक करना, आ जाना, वहां पे हर मैच की फ्री टीम आपको मिलेगी। तो जो भी भाई वीडियो कर देख रहा है जरूर से ज्वाइन करना, बिल्कुल फ्री में ज्वाइन होगा। और अगर लिंक वर्क ना करे ना तो टेलीग्राम पे Sure Expert Support simply search कर लेना, आपको चैनल दिख जाएगा, एक लाख साठ हजार से ज्यादा यूजर्स वाला, वो आपको ज्वाइन कर लेना है। अब गाइस अपन बात करते हैं इस वाले मैच का क्या पिच रिपोर्ट रहेगा। देखिए गाइस अभी तक जो देखा गया है ना पंजाब के मोहाली आईएस बिंद्रा स्टेडियम में, यहाँ पे काफी रन बनते हैं, मतलब पिच बैटिंग सपोर्टिव तो है, क्योंकि बहुत हार्ड पिच यहाँ पे यूज होती है, जहां पे गाइस बॉल बल्ले पे बहुत अच्छे से आती है, तो अगर यहाँ पे कोई बैट्समैन टिक गया ना तो बड़ा स्कोर बनाएगा, तो आप कह सकते हैं बैटिंग पिच तो है। दूसरी चीज बता दूं, यहाँ पे फास्ट बॉलर्स काफी अच्छे विकेट्स लेते हैं, क्योंकि बॉल अगर अच्छे से आ रही है ना बैट पे तो कहीं ना कहीं पेस मिलेगा, बाउंस मिलेगा, तो इस वजह से फास्ट बॉलर्स को अच्छे विकेट्स मिलते हैं। बट एक चीज आपको बता दूं, यहाँ पे जैसे जैसे मैच आगे बढ़ता है ना तो सेकंड इनिंग में ये का एक स्पिनर्स भी इफेक्टिव हो जाते हैं। तो कुल मिला के बात आप कह सकते हैं कि ये वाला पिच बैटिंग पिच है। दूसरी चीज, फर्स्ट इनिंग में फास्ट बॉलर्स को शायद हेल्प मिलेगी और सेकंड इनिंग में स्पिनर्स भी एडवांटेज में रहेंगे, बट बैटिंग पिच रहेगा। इसके अलावा यहाँ पे टी ट्वेंटी डोमेस्टिक रिकॉर्ड्स की बात करूं, टोटल छप्पन मैचेस यहाँ खेले गए, बैटिंग फर्स्ट ने चौबीस, सेकंड ने बत्तीस और एवरेज आप स्कोर देख सकते हैं लगभग एक सौ साठ से एक सौ सत्तर है, तो मतलब मेरे हिसाब से स्कोर बनेगा। आप देखिए हो सकता है फ्रेश पिच है, हो सकता है कोई टीम जल्दी भी आउट हो जाए, बट अभी मैं आपको वेन्यू स्टैट दिखाऊंगा, उससे आपको और क्लियरिटी हो जाएगी।
अब यहाँ पे गाइस है ना, अभी रिसेंटली तो कोई मैच हुआ नहीं, देखिए अभी रिसेंट की बात करूं, बट अभी यहाँ पे 2019 मतलब 3 मई 2019 को यहाँ मैच हुआ था आईपीएल का ही। पंजाब किंग्स और कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच काफी हाई स्कोरिंग मैच रहा। पंजाब किंग्स ने एक बनाए और कोलकाता नाइट राइडर्स ने एक बना दिए। और इस वाले मैच में आप देखिए छह विकेट फास्ट बॉलर्स को मिले और दो विकेट स्पिनर्स को। तो कहीं ना कहीं स्कोर बड़ा बना, पेसर्स को विकेट्स मिले। तो ये चीज से थोड़ा आपको समझ में आएगा कि किस तरीके का पिच रहेगा। इसके बाद 5 मई 2019 को मैच हुआ चेन्नई सुपर किंग्स और पंजाब किंग्स के बीच। चेन्नई ने 170 बनाए और पंजाब ने 173 बना दिए। बट एक चीज यहाँ पे समझ में आ रही है कि जो team सेकंड इनिंग में बैटिंग कर रही है ना, उसको और ज्यादा एडवांटेज मिल रहा है, क्योंकि ड्यू फैक्टर गाइस यहाँ पे रहता है। वैसे तो ये वाला मैच दिन का है तो हो सकता है उतना ड्यू ना रहे, बट और ड्यू दिन के मैच में कहीं ना कहीं स्पिनर्स भी इंपॉर्टेंट होते हैं, ये चीज आप समझ लेना। बट यहाँ पे पांच विकेट फास्ट बॉलर्स को और चार विकेट स्पिनर्स को, और स्पिनर्स को भी चार विकेट सेकेंड इनिंग में मिले। तो कुल मिला के बात है पिच बैटिंग है और स्पिनर्स भी मुझे लग रहा है दिन के मैच में हो सकता है फायदे में रहे, बट फास्ट बॉलर्स को थोड़े यहाँ पे ज्यादा विकेट्स मिलते हैं। और गाइज सपनों का Vision11 इस एप्लीकेशन को आप लोग जरूर से डाउनलोड कर लीजिए अपने मोबाइल के ऐप मोबाइल के अंदर। और कैसे डाउनलोड करना है, यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में आपको जाना है, आपको Vision11 ऐप का लिंक दिखेगा, उस लिंक से जाके आपको इस ऐप को डाउनलोड करना है। उसके बाद PBKS versus KOL second T twenty match आपको यहाँ पे ओपन करना है। आपको ग्रैंड लीग दिखेगी जो कि 50 लाख रुपए की, उनतालीस रुपए की ग्रैंड लीग है जिसमें आप 50 लाख का प्राइस पोल है और रैंक वन पे आ गए तो 9 लाख है। अब कई भाई सोच रहे होंगे कि जहां पे करोड़ों मिल रहे हैं वहां पे 9 लाख लेके हम क्या करेंगे। देखिए गाइस यहाँ पे है ना यूजर्स का जो कंपटीशन है ना वो अदर ऐप से थोड़ा कम है, तो आप चांसेस ऑफ विनिंग आपकी बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी कि आप इजीली विन कर पाओगे। तो अभी आप मेरा पूरा वीडियो देखिए, एक एक इन्फॉर्मेशन आप निकाल लीजिए, उसके बाद आपको team बनानी है और ये ग्रैंड लीग आपको जीतनी है, जरूर से जीतनी है गाइस सभी भाइयों। तो जाइए अपना सपना पूरा करिए, Vision11 ऐप पे खेलिए, डाउनलोड करिए, बहुत बढ़िया एप्लीकेशन है। साथ में यहाँ पे एक लीडर बोर्ड भी चल रहा है जिसमें आप एक करोड़ रुपए तक की विनिंग कर सकते हैं, जहां पे रैंक वन पे आपको टाटा हैरियर और 25 लाख मिलने वाले हैं। तो बहुत ही शानदार एप्लीकेशन है गाइस, जरूर से साइन अप कर लेना। और यहाँ पे फ्री गिव अवे भी चल रहा है आज के मैच में, वो कैसे मिलेगा वो भी आपको आगे वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो के साथ तो आपको बने रहना है बिल्कुल। बट इस ऐप पे थोड़ा सा वित्तीय जोखिम इंक्लूड है, कृपया अपनी रिस्क पर खेले और संभल के खेले। अब प्लेइंग 11 की बात करते गए, सबसे पहले पंजाब किंग्स की प्लेइंग 11 अपन देखेंगे, उसके बाद कोलकाता की देखने वाले हैं। साथ में अपन देखेंगे कि इसमें से कौन से प्लेयर को आपको आज के मैच में रखना है, बैटिंग में से बैट्समैन किसको रखने हैं, कौन से बॉलर्स को रखने हैं, कप्तान और वाइस कप्तान के लिए कौन बेस्ट रहेगा और क्या मेरी फाइनल team रहेगी पुराने रूल और नए रूल के अकॉर्डिंग। तो बिल्कुल आपको वीडियो के साथ बने रहना है, कहीं से भी स्किप आपको नहीं करना है। सबसे पहले पंजाब किंग्स की प्लेइंग 11 की मैं बात करूं तो शिखर धवन और मैथ्यू शॉर्ट, ये मुझे लग रहा है ओपनिंग पे आएंगे।
क्योंकि जॉनी बेयरस्टो गाइस आपको पता है इंजर्ड है, वो अवेलेबल नहीं है, उनकी जगह मैथ्यू शॉर्ट को बुलाया गया है, जो कि बिग बैश में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देके आया है और राइट हैंडेड बैट्समैन है, ये लेफ्ट हैंडेड है। इसके बाद देखिए नंबर तीन पर भी थोड़ा सा डाउटफुल चल रहा है, क्योंकि इनके जो मेन प्लेयर है ना लियाम लिविंगस्टोन, वो थोड़ा सा भी डाउटफुल है कि खेलेंगे नहीं खेलेंगे, क्योंकि लिविंगस्टोन को जो इंग्लैंड क्रिकेट बोर्ड है ना वहां से अभी वेरिफिकेशन नहीं मिला है, इंजरी थी इनको, तो अगर वहां से कंफर्मेशन होगा उसके बाद अवेलेबल होंगे। हो सकता है आज के मैच में भी, हो सकता है नेक्स्ट मैच में भी हो जाए, तो अभी कंफर्मेशन नहीं है। बट अगर ये नहीं खेलता है तो आपको राजा पास का या सिकंदर राजा में से कोई ओपनिंग पे आएगा, नंबर तीन पे आएगा। मेरे हिसाब से राजा पासका के हाई चांसेस है। इसके बाद शाहरुख खान, जितेश शर्मा, सैम करन, ये आपको मिडिल ऑर्डर में खेलते हुए दिख जाएंगे। इसके बाद हरप्रीत बरार या ऋषि धवन में से कोई एक बॉलर आपको दिखेगा। फिर नॉर्थन इलाइस, राहुल चहर और अर्शदीप सिंह, ये मुझे लग रहा है आज के, के एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन है। बट यहाँ पे रबाडा भी अवेलेबल नहीं है, यहाँ पे लिविंगस्टोन भी हो सकता है ना खेले, हो सकता है खेल भी ले, कोई कंफर्मेशन नहीं है। बट मुझे लग रहा है ये इनकी प्लेइंग इलेवन एक्सपेक्टेड है जो आज के मैच में रह सकती है। वही अगर मैं कोलकाता नाइट राइडर्स की बात करूं, मतलब केकेआर की बात करूं, तो केकेआर की तरफ से गाइज इनके मेन मेन प्लेयर्स लगभग खेलेंगे। यहाँ पे वेंकटेश अय्यर के साथ आर गुरबाज गाइज ओपनिंग पे आपको दिख जाएंगे। आर गुरबाज जो कि अफगानिस्तान के बहुत बढ़िया हिटर है। फिर नीतीश राणा आएंगे जो कि कप्तान बने हैं श्रेयस अय्यर की जगह। फिर मनदीप सिंह या जगदीश अनंत, इनमें से कोई एक मेरे को लग रहा है नंबर चार पे आएगा। फिर रसेल आएंगे, फिर रिंकू सिंह आएंगे, शार्दुल ठाकुर आने वाले हैं जो टीम के साथ जुड़े हैं। इसके बाद सुनील नारायण है, उमेश यादव है, टिम सऊदी और लोकी फर्ग्यूसन दोनों पहुंच चुके हैं India में। अब इनमें से कौन खेलेगा वो टीम मैनेजमेंट डिसाइड करेगा, बट मुझे सऊदी के चांसेस ज्यादा लग रहे हैं। और इसके बाद वरुण चक्रवर्ती, और इनका क्या-क्या रोल है वो भी आपके सामने लिखा हुआ है। तो ये एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन है जो केकेआर के आज के मैच में रह सकते हैं। इसमें से भी कई कई प्लेयर है जो बेंच पे बैठे हुए हैं, बट ग्रैंड लीग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है अगर वो आज का मैच खेलते हैं तो उनका रिकॉर्ड भी मैं बताऊंगा। तो अब आपके दिमाग में कंफ्यूजन चल रहा होगा कि इतने सारे बाईस प्लेयर है, इसमें से बेस्ट ग्यारह किसको रखे, वही गाइस मैं अब बताने वाला हूं। तो पूरा वीडियो लास्ट तक देखना है, कहीं से भी स्किप मत करना। बट अभी तक अगर आपने तीन काम नहीं किए तो जल्दी से जाके कर दो, वीडियो पे लाइक, चैनल सब्सक्राइब और Telegram sure expert support. YouTube के डिस्क्रिप्शन सेक्शन और comment सेक्शन में पहले नंबर का लिंक है, ज्वाइन कर लेना गाइस, बहुत मजा आएगा आप लोगों को, सीरियसली आपको कह रहा हूं। अब गाइस अपन विकेट कीपर सेक्शन में चलते हैं, सेक्शन वाइज एनालिसिस करेंगे KOL versus PBKS match की। सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन में चलते हैं। पंजाब किंग्स की तरफ से आपके पास तीन ऑप्शन है, भानुका राजापाक्सा है, जितेश शर्मा है और पी सिंह है। भानुका राजापाक्सा मुझे लग रहा है हाई चांसेस है आज के मैच में खेलते हुए दिख सकते हैं। और अगर सामने वाली टीम कोलकाता की बात करूं तो इसके अगेंस्ट एक मैच खेला, इकतीस रन बनाए। रिसेंट टी ट्वेंटी फॉर्म आपके सामने है पच्चीस, इकतालीस, तेईस, चौबीस और प्रीवियस सीजन में नौ मैच में तेईस की एवरेज से दो सौ छह रन बनाए। तो कहीं ना कहीं राजा पास का मुझे लग रहा है बैटर कर सकता है, एक बढ़िया पिक है।
जितेश शर्मा की बात करूं, प्रीवियस सीजन में 29 की एवरेज से 12 मैच में 234 रन बनाए थे। और अपन लोगों की आदत क्या होती है, अपन बड़े प्लेयर्स की तरफ भागते हैं, पर जनरली पॉइंट है ना आपको ये जितेश शर्मा जैसे प्लेयर ही देंगे क्योंकि बहुत अच्छा खेलते हैं, डोमेस्टिक ग्राउंड को अच्छे से समझते हैं, तो जितेश शर्मा भी बढ़िया पिक है। पी सिंह की बात करूं, मुझे नहीं लगता खेलेंगे, अगर खेलते हैं तो आप देख सकते हैं लगभग 30 का एवरेज है। और कोलकाता की तरफ से रहमुल्ला गुरबाज है जो कि ओपनिंग पे आएंगे। और टी ट्वेंटी में आप एवरेज देखिए अड़सठ मैच सोलह सौ रन चौबीस का एवरेज है। रिसेंट टी ट्वेंटी फॉर्म की बात करूं 10 और 33। अब इतने सारे प्लेयर है, इसमें से किसको पिक करें? देखिए मेरे हिसाब से गुरबाज आपके लिए स्मॉल लीग के लिए बहुत ही बेटर पिक रहेगा। ये टिक गया ना तो एक बड़ा स्कोर बना सकता है। इसके अलावा आपके पास जो दूसरा ऑप्शन है ना वो राजा पास का या जितेश शर्मा में से है। अब इन दोनों में से आपको किसको और कैसे रखना है अपनी team में वो मैं आपको आगे बताऊंगा, उसके लिए आप वीडियो के साथ बने रहना। यहाँ पे गाइस बात करूं मैं पंजाब किंग्स के बैटिंग सेक्शन की। पंजाब किंग्स की तरफ से देखिए दो ऑप्शन है, एक तो गब्बर है अपने शिखर धवन और दूसरे है शाहरुख खान। शिखर धवन की बात करूं, जब सामने वाली team के अगेंस्ट कोलकाता नाइट राइडर्स के अगेंस्ट खेलता है, 29 मैच खेले, 810 रन, 29 का एवरेज है। इस वेन्यू पर 13 मैच 386 रन, 32 का एवरेज है। लास्ट सीजन में 38 के एवरेज से रन बनाए थे। रिसेंट ओडीआई फॉर्म इतनी अच्छी नहीं थी, 3 8 7। बट मुझे लग रहा है शिखर धवन को आपको डेफिनेटली अपनी team में पिक करना है क्योंकि वेन्यू वाइज भी रिकॉर्ड अच्छा है, हेड टू हेड रिकॉर्ड भी अच्छा है और प्रीवियस सीजन में भी अच्छा करके आया था, तो कहीं ना कहीं आईपीएल 2023 में इस मैच में आपको डेफिनेटली रखना है। शाहरुख खान की बात करूं, नंबर 5 पे खेलेगा। देखिए इसका रोल बिल्कुल सिंपल है, ये हार्ड हिटिंग बैट्समैन है, जहां मैच फंस गया तो वहां पे बड़ा स्कोर बना सकता है मिडिल ऑर्डर्स में आकर। बट ये है ना, जब केकेआर के अगेंस्ट खेलता है ना रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, 3 मैच में केवल 35 रन बनाए केकेआर के अगेंस्ट, तो थोड़ा रिकॉर्ड खराब है। तो यहाँ पे आपको एसएल प्लस जीएल मतलब small league plus grand league दोनों में शिखर धवन को डेफिनेटली रखना है। और अगर आपको लगता है पंजाब के विकेट्स आज के मैच में जल्दी जाएंगे, टॉप ऑर्डर क्लैप्स होगा, उस केस में आप शाहरुख खान को लेके आ सकते हो। मिडिल ऑर्डर में एक अच्छा बैट्समैन आपके लिए साबित हो सकता है। यहाँ पे बात करूं मैं कोलकाता नाइट राइडर्स के बैटिंग सेक्शन की। कोलकाता नाइट राइडर्स की तरफ से देखिए गाइस आपको यहाँ पे 4 बैट्समैन दिख रहे हैं। इसमें नीतीश राणा है, वेंकटेश अय्यर है, रिंकू सिंह है और मनदीप सिंह है। नीतीश राणा इनका लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, बहुत अच्छी बैटिंग करता है, team के कप्तान भी है, नंबर 3 पे खेलेंगे। बट इसका रिकॉर्ड भी है ना थोड़ा सा है ना सामने वाली team पंजाब के अगेंस्ट उतना अच्छा नहीं है, 3 मैच में केवल 31 रन है। प्रीवियस सीजन में 28 के एवरेज से रन बनाए थे, बट मुझे लग रहा है इस वाले में कप्तानी कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं रेस्पॉन्सिबिलिटी है, रेस्पॉन्सिबिलिटी के साथ खेलेंगे, एक बढ़िया बैटर है, तो मुझे लगता है आपको डेफिनेटली पिक करना चाहिए। वेंकटेश अय्यर का रिकॉर्ड है ना बहुत अच्छा है पंजाब के अगेंस्ट, 2 मैच खेले, 70 रन बनाए, साथ में एक विकेट भी निकाला है। तो सबसे बड़ा क्वेश्चन है कि क्या आज के मैच में वेंकटेश अय्यर बॉलिंग करेगा?
अभी मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा कौन सा बॉलर कितने ओवर्स कराएगा, पावर प्ले और डेथ में कौन कराने वाला है, तो आपको कहीं ना कहीं समझ में आएगा कि बॉलिंग कराएगा कि नहीं कराएगा। रिसेंट फॉर्म आप देखिए अट्ठाईस, बयालीस, सत्तावन। प्रीवियस सीजन उतना अच्छा नहीं गया था वेंकटेश अय्यर का। रिंकू सिंह की भी देखिए एक सीधी सी बात बताऊं, प्रीवियस सीजन में 35 के एवरेज से एक सौ चौहत्तर रन बनाए थे, तो ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छा प्लेयर है रिंकू सिंह। और मनदीप सिंह की बात करूं, टी ट्वेंटी में तेईस का एवरेज है और वेन्यू पर बीस का एवरेज है। तो यहाँ पे बड़ा कंफ्यूजन है किसको रखे किसको ड्रॉप करें। तो मेरे हिसाब से आपको एसएल में प्लस जीएल दोनों में दो प्लेयर तो डेफिनेटली लाने हैं, नीतीश राणा और वेंकटेश अय्यर इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। कहीं ना कहीं वेंकटेश अय्यर बॉलिंग भी कर सकता है। और ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से रिंकू सिंह और आप मनदीप सिंह को ट्राई कर सकते हैं। अब कैसे करना है वो मैं सब आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूं। यहाँ पे गाइस बात करें पंजाब किंग्स के ऑलराउंडर सेक्शन की, देखिए अगर लियाम लिविंगस्टोन अवेलेबल हो जाते हैं ना खेलने के लिए तो उससे बढ़िया प्लेयर तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि बहुत हार्ड हिटर है, बॉलिंग भी करेगा तो मतलब रख लेना अगर आ जाता है, वैसे chance कम है। सैम करन की बात करूं, काफी पैसा देके खरीदा गया है, चेन्नई से आया है और बहुत ही अच्छा प्लेयर है, आपको पता है अभी वर्ल्ड कप में भी बहुत अच्छा किया था। और सामने वाली team के अगेंस्ट पांच मैच में तीन विकेट, साथ में 89 रन, इस वेन्यू पर पांच मैच सात विकेट, और ये बैटिंग बॉलिंग दोनों काफी अच्छी करता है। तो सैम करन तो आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगा क्योंकि पूरे चार ओवर भी कराएगा और बैटिंग का भी ऑप्शन है। ऋषि धवन की बात करें, अभी खेलेंगे नहीं खेलेंगे थोड़ा सा डाउटफुल है क्योंकि यहाँ पे हरप्रीत बरार भी खेल सकता है। और मैथ्यू शॉर्ट जो कि बीबीएल में काफी अच्छा करके आए हैं, ओपनिंग कर सकते हैं इस वाले सीजन में। अभी थोड़ा सा मुझे लग रहा है अभी पहला मैच खेलेंगे इंडियन कंडीशन में उतना बेटर होंगे नहीं होंगे वो थोड़ी बात है, बट फिर भी मैथ्यू शॉर्ट आपके लिए एक बेटर पिक हो सकता है क्योंकि ओपनिंग पे आएगा और ऑफ ब्रेक बॉलिंग भी करता है, तो chance है वहां पे विकेट निकाल के दे दे। तो यहाँ पे दो पिक आपके लिए बहुत अच्छे हैं, मैथ्यू शॉर्ट और सैम करन। और अगर लिविंग स्टोन आ जाता है तो वो तो डिफॉल्ट पिक रहेगा, आपको रखना ही पड़ेगा, हर बार अच्छा है बट chance थोड़े इसके कम है फर्स्ट मैच में खेलने के। यहाँ पे बात करूंगा इस कोलकाता नाइट राइडर्स के ऑलराउंडर्स की। देखिए गाइस इंडियन प्रीमियर लीग 2023 की बात करो या इस आईपीएल की बात करो ना, तो एक प्लेयर का नाम हमेशा लोगों की नजर में रहता है, वो है रसेल और नारायण। ये प्लेयर ऐसे वन साइडेड खेलते हैं। रसेल की बात करो अगर टिक गया ना, सामने वाली team के अगेंस्ट 40 का एवरेज है, दो मैच 80 रन एक विकेट। इस वेन्यू पर उतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं है रसेल का, तो एज आप कप्तान इसको सोच रहे हो तो वो थोड़ा सा संभल जाना क्योंकि उतना अच्छा रिकॉर्ड वेन्यू वाइज नहीं है। और प्री रिसेंट में एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट, लास्ट सीजन में सैंतीस के एवरेज से रन बनाए थे। सुनील नारायण की बात करूं, सामने वाली team के अगेंस्ट चार विकेट, वेन्यू पर छह मैच बारह विकेट। कहीं ना कहीं गाइस नारायण अगर के के आर सेकंड इनिंग में बॉल कराता है, नारायण एज ए बॉलिंग आपके लिए बहुत इफेक्टिव हो सकता है क्योंकि इस वेन्यू पर इसका बॉलिंग में रिकॉर्ड बहुत अच्छा है। और रिसेंटली फॉर्म देखिए, एक विकेट उनतालीस रन, एक विकेट, दो विकेट। देखिए रखना तो आपको दोनों को है, ये दोनों इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, बट कप्तान और वाइस कप्तान बनाए नहीं बनाए इन दोनों को वो मैं अभी आपको बताऊंगा कौन बेस्ट रहेगा, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे अपन देखने वाले हैं।
यहाँ पे बात करेंगे इस पंजाब किंग्स के बॉलर्स की। कई भाई सोच रहे होंगे कि आपने बोला था कि भाई आप आज के मैच में फ्री में खेल कर भी विन कर सकते हैं, तो हम कैसे विन करोगे? वो गाइस मैं अभी आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूँ। बिल्कुल वीडियो के साथ बने रहना, कहीं से भी स्किप मत करना। बस लाइक में आप बहुत कंजूसी करते हो यार, लास्ट वीडियो में भी आपने बहुत व्यूज दिए बट लाइक बहुत कम दिए, तो जरूर लाइक करो, भाई का मोटिवेशन बढ़ेगा। पंजाब किंग्स के बॉलिंग सेक्शन में देखिए अर्शदीप सिंह शानदार बॉलर है, पावर प्ले दैट दोनों में कराएगा, आपको पता है टी ट्वेंटी का स्पेशलिस्ट बॉलर है। और रिसेंट टी ट्वेंटी फॉर्म देखिए दो दो एक, वेन्यू और हेड टू हेड रिकॉर्ड भी अच्छा है। राहुल चहर की बात करूं, प्रीवियस सीजन में तेरह मैच खेले थे, चौदह विकेट है और सामने वाली team केकेआर के अगेंस्ट विकेट निकालता है सात मैच में ग्यारह विकेट है। तो कहीं ना कहीं राहुल चहर भी ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छा प्लेयर है। हरप्रीत ब्रार की बात करूं, ये भी गाइस एक अच्छी बॉलिंग कराया था अभी रिसेंटली, बहुत इंप्रेस किया है इसने। और नॉर्थन इलाइस, क्योंकि अभी रबाडा अवेलेबल नहीं है तो यही मुझे लग रहा है बॉलिंग कराते हुए दिखेंगे। तो यहाँ पे गाइस थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा कि अगर आज के मैच में पंजाब पहले बॉलिंग करता है तो कहीं ना कहीं उस केस में आपको पेसर्स को ज्यादा रखना पड़ेगा, तो वहां पे अर्शदीप और नॉर्थन इलाइस बैच रहेंगे। और अगर पंजाब सेकंड इनिंग में बॉल करता है तो उस केस में आप अर्शदीप के साथ या तो राहुल या हरप्रीत ब्रार को भी ले सकते हैं। तो राहुल चहर और हरप्रीत ब्रार का रोल कहीं ना कहीं सेकंड इनिंग में बेटर रहेगा फर्स्ट इनिंग के कंपेरिजन में। यहाँ पे मैं बात करूंगा इस कोलकाता नाइट राइडर्स के बॉलिंग सेक्शन की। अब देखिए इनके पास दो ओवरसीज बॉलर है, एक तो टिम साउदी है और एक लोकी फर्ग्यूसन है। अभी उसका भी रिकॉर्ड मैं दिखा दूंगा, इनमें से कोई एक खेलेगा। मुझे लग रहा है हाई chance टिम साउदी के है, क्योंकि रिकॉर्ड भी अच्छा है, वेन्यू वाइज रिकॉर्ड अच्छा है। प्रीवियस सीजन में भी नौ मैच खेले, चौदह विकेट निकाले। शार्दुल ठाकुर की बात करूं, सामने वाली team पंजाब के अगेंस्ट विकेट लेना पसंद करता है, चार मैच में सात विकेट, वेन्यू में एक मैच दो विकेट। और उमेश यादव भी है, वरुण चक्रवर्ती भी है। वरुण चक्रवर्ती का आप देखिए रिसेंटली फॉर्म तीन एक एक, और यहाँ पे आप देख सकते हैं उमेश यादव एक ही मैच खेला है, चार विकेट निकाले, कहीं ना कहीं एक बेटर रिकॉर्ड है। तो केकेआर की तरफ से गाइस अपन किसको रखे, क्योंकि चारों ही बहुत बेटर पिक लग रहे हैं इस वाले मैच के लिए भी। तो अब मैं इसमें से किसको अपनी फाइनल team में लेके आऊंगा वो अभी आपको जब team दिखाऊंगा ना तब आपको बता दूंगा, तो उसके लिए आपको वीडियो पूरा देखना है। और आप लोगों के लिए गाइस पचास हजार रुपए का फ्री गिव अवे है KOL versus PBKS के मैच में Vision11 एप्लीकेशन पे। तो Vision11 एप्लीकेशन को आप लोगों को जरूर से डाउनलोड करना है। डाउनलोड कैसे होगा, यूट्यूब के आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में जाना है, आपको Vision11 ऐप का लिंक दिखेगा। जैसे ही आप उस लिंक पे क्लिक करके आप ऐप को डाउनलोड करोगे आपको पांच सौ रुपए का फ्री साइन अप बोनस मिलेगा। और उसके बाद आपको इस वाले मैच को ओपन करना है, आपको पचास हजार का गिव अवे दिख जाएगा। तो गाइज मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही बोल दिया था कि आप बिल्कुल फ्री में खेल कर भी आज के मैच में विन कर सकते हैं। तो जल्दी से जाइए Vision11 को साइन अप करिए, डाउनलोड करिए और ये गिव अवे को ज्वाइन कर लीजिए। बहुत फास्टली फिलअप हो रहा है। और यहाँ पे गाइज मैं सीरियसली बहुत अच्छी विनिंग करता हूँ क्योंकि कॉम्पिटिशन बहुत कम है। तो आप जरूर से इस ऐप पे खेलें, बहुत अच्छी एप्लीकेशन है।
अब सबसे बड़ी बात आती है कि गाइस आज के मैच में कौन सा बॉलर कितने ओवर्स कराएगा और पावर प्ले में कौन कराएगा और डेथ में कौन कराएगा, ये चीज जानना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि डेथ ओवर्स में क्या होता है, पंद्रह से बीस ओवर में सब कोई मारने को जाता है तो वहां पे विकेट गिरने की चांसेस थोड़ी बढ़ जाती है। तो अगर मैं पंजाब किंग्स की तरफ से मैं बात करूं तो देखिए अर्शदीप सिंह अपने पूरे चार ओवर करेंगे, सैम करन भी अपना चार ओवर करेगा, लगभग इतना पैसा देके खरीदा है तो बॉलिंग तो कराएंगे ही। इसके बाद राहुल चहर भी मुझे लग रहा है पूरे चार ओवर करा देंगे, और फिर नॉर्थन इलाइज अगर आज का मैच खेलते हैं तो ये भी मुझे लग रहा है पूरे चार ओवर कराएंगे। तो ऋषि धवन और हरप्रीत बरार में हो सकता है दो दो ओवर का स्पेल मिले, या हो सकता है इनमें से कोई एक ही खेले, एक को ड्रॉप कर दिया जाए, क्योंकि प्लेइंग इलेवन इनकी ऑलरेडी सेटअप है, तो मुझे लग रहा है इन दोनों में से कोई एक ही खेलेगा। अगर पिच पे इनको लगेगा स्पिनर्स को हेल्प है तो हरप्रीत बरार के साथ जाएंगे, अदरवाइज ऋषि धवन ने बहुत अच्छी बॉलिंग कराई थी, मास्क लगा के आपने देखा होगा लास्ट सीजन में, ये वही बॉलर है। तो ये इनका बॉलिंग का रहेगा। और डेथ में मेरे को लग रहा है अर्शदीप सिंह से लगभग दो ओवर कंफर्म कराएंगे, सैम भी लगभग दो ओवर डेथ में कराने वाला है और इलाइज भी कराएगा। तो मुझे लग रहा है ये तीनों बॉलर्स के साथ जाना आपके लिए बेस्ट आएगा, क्योंकि ये विकेट निकालने की चांसेस इनकी थोड़ी ज्यादा है। कोलकाता की तरफ से देखिए सऊदी है, चक्रवर्ती है, शार्दुल ठाकुर है, उमेश यादव है, ये लगभग अपने सोलह ओवर करा देंगे और बाकी दो दो ओवर का स्पेल सुनील नारायण और रसैल में हो सकता है। अब डिपेंड करेगा इसमें से किसी की अगर अच्छी बॉलिंग नहीं गई तो इन दोनों से ज्यादा बॉलिंग भी कराई जा सकती है, बट ये इनका लगभग रहने वाला है। और डेथ में रसैल, शार्दुल ठाकुर और टिम साउदी, तो ये तीनों बॉलर कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट है। और रसैल आपको बता दूं बहुत अच्छी बॉलिंग करता है, ये विकेट निकालने की इसकी कैपेबिलिटी है, तो इस चीज पे आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। आज के मैच के मस्ट पिक प्लेयर जिनको आप बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं कर सकते, चाहे आप कोई सी भी team बना रहे हो, इनमें है रसैल, धवन, राणा और सुनील नारायण। सुनील नारायण हो सकता है फिर भी आप ड्रॉप कर दो, बट राणा, धवन और रसैल इन तीनों को आपको डेफिनेटली रखना है। देखिए गाइस कुछ प्लेयर है पंजाब किंग्स की तरफ से बेंच पे बैठे हुए हैं, शायद इनमें से किसी को मौका मिल जाए, क्योंकि आपको पता है मेरा वीडियो क्वालिटी के साथ बेस्ट कंटेंट देता है जहां पे हर इंफॉर्मेशन होती है, बट फिर भी आप लाइक नहीं करते हो, चैनल सब्सक्राइब कर लो यार, बेल आइकन की घंटे दबा के ऑल प्रेस करो, फर्स्ट लाइक फर्स्ट comment का गिव अवे भी मिलेगा और साथ में क्वालिटी वीडियो भी आएगा, आपको डिसाइड करना। और टेलीग्राम तो जरूर ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। यहाँ पे देखिए सिकंदर राजा है, इनको जोड़ा गया है team के साथ, हो सकता है आज का मैच खेले, बट ये खेलेंगे तो हो सकता है राजा पास का ना खेले, तो वो डिपेंड करेगा team मैनेजमेंट पे। रबाडा भी अवेलेबल नहीं है, बलजीत सिंह के chance कम लग रहे हैं और करप्पा है तो chance थोड़े कम है, इनमें से कोई आएगा। यहाँ पे बात करूं कोलकाता नाइट राइडर्स की साइड से, शाकिब अभी है नहीं, डेविड वीसा मुझे अभी chance थोड़े कम लग रहे हैं। और यहाँ पे देखिए लोकी फर्ग्यूसन है, ये जरूर खेल सकता है, एक अच्छा बॉलर है। और यहाँ पे हर्षित राणा है, तो इन सबके रिकॉर्ड है, इनमें से अगर कोई लाइनअप में आता है तो आप आके रिकॉर्ड यहाँ पे देख सकते हैं। अब गाइस प्लेयर बैटल देख लेते हैं। प्लेयर बैटल का मतलब क्या होता है कि अगर आप ग्रैंड लीग की team बना रहे हो, अगर आप किसी को ड्रॉप करना चाहते हो तो क्या उसको आप ड्रॉप कर सकते हो, क्या वो बॉलर है जो कहीं ना कहीं उसको आउट कर सकता है। तो आपको बता दूं शिखर धवन का रिकॉर्ड टिम साउदी के अगेंस्ट बहुत खराब है, पैंतालीस बॉलों में तीन बार आउट कर चुका है। और शिखर धवन ओपनिंग पे आएगा, सऊदी अगर खेलता है तो वो भी ओपनिंग पे बॉलिंग कराएगा, तो chance है विकेट गिर जाए।
इसके बाद यहाँ पे शार्दुल ठाकुर के अगेंस्ट भी तीन बार आउट है यहाँ पे, और नीतीश राणा को राहुल चहर बहुत परेशान करता है, उन्नीस बॉलों के अंदर दो बार आउट कर चुका है, तो राणा जी को थोड़ा संभलना है। सुनील नारायण का देखिए, रबाडा तो खेलेगा नहीं, तो सुनील नारायण जी यहाँ पे थोड़ा सा बच गए। अब गाइस मैं आपको आज के मैच फाइनल टीम दिखा देता हूँ, उससे पहले आज के मैच का फ्री गिव अवे का क्वेश्चन आ गया, और फिर कप्तान वाइस कप्तान का सिलेक्शन अपन देखेंगे और पुराने रूल के अकॉर्डिंग भी टीम देखेंगे। तो KOL versus PBKS second T twenty IPL 2023 match free give away question है कि आज के मैच में मैन ऑफ द मैच कौन सा प्लेयर रहने वाला है। आपको उस प्लेयर का नाम बताना है जो आज के मैच में मैन ऑफ द मैच रहेगा। आंसर आपको कैसे देना है, आंसर आपको comment सेक्शन में जाके देना है, और आंसर देते समय आपको तीन चीजों का ध्यान रखना है। वीडियो पे लाइक, चैनल सब्सक्राइब और टेलीग्राम Sure Expert Support आपको डेफिनेटली ज्वाइन कर लेना। डिस्क्रिप्शन में और comment पे लिंक है, बस क्लिक करना है और ज्वाइन हो जाना है। अब देखिएगा मैं आपको फाइनल टीम दिखा रहा हूं, मैं फिर से कह रहा हूं जो मैं टॉस के बाद ही अब फाइनल अपडेट दूंगा, तो उसके लिए आप टेलीग्राम Sure Expert Support जरूर ज्वाइन कर लेना। comment और डिस्क्रिप्शन सेक्शन में पहले नंबर का लिंक है, बस क्लिक करना है, ज्वाइन हो जाना है। अब क्या टीम बनाई है देखिए, विकेट कीपर में रखा है मैंने आर गुरबाज को, बैटिंग सेक्शन में शिखर धवन, नीतीश राणा और वेंकटेश अय्यर। वेंकटेश अय्यर को इसलिए रखा है क्योंकि हो सकता है पार्ट टाइम बॉलिंग करा दे, एक दो ओवर तो विकेट भी मिल जाए। और साथ में ऑलराउंडर में रखा है मैंने रसैल, सैम करन और सुनील नारायण। बॉलिंग सेक्शन में अर्शदीप सिंह और शार्दुल ठाकुर। तो ये वो प्लेयर है जो मैंने कंफर्म में लेकर आऊंगा ये आज के मैच में। तो ये हो गए लगभग एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ प्लेयर है गाइस ये। अब ग्यारह प्लेयर्स के साथ आपकी टीम बनती है, तो बाकी के दो प्लेयर आप किसको रखोगे? देखिए दो प्लेयर्स में मैं आपको बता दूं, एक तो या तो हम मैथ्यू शॉर्ट के साथ जा सकते हैं, मैथ्यू शॉर्ट एक बढ़िया पिक रहेगा क्योंकि ओपनिंग बैटिंग कर सकता है और साथ में बॉलिंग का भी ऑप्शन है, कहीं ना कहीं विकेट निकाल के दे दे, तो मैथ्यू शॉर्ट। दूसरा टिम सऊदी या लोकी फर्ग्यूसन में जो भी खेले ना, सऊदी खेलता है तो उसको रख लेना, फर्ग्यूसन खेले तो उसको रख लेना। तो ये दो प्लेयर आपके आज के पिक हो जाएंगे, जिसमें मैथ्यू शॉर्ट, सऊदी या फर्ग्यूसन। और बाकी दो भी ऑप्शन है, शाहरुख और उमेश यादव, इनमें से भी आप किसी को लेके आ सकते हो। शाहरुख खान या उमेश यादव भी एक अच्छी बॉलिंग कराता है, क्या पता विकेट निकाल के दे। तो चार में से आप दो रख सकते हो, बट मेरे हिसाब से मैथ्यू शॉर्ट, टिम सऊदी या फर्ग्यूसन ये आज के मैच के लिए बेटर पिक है। बट गाइस आप लोगों को पता ही है, मैं खुद तो Vision11 ऐप पे ही खेलता हूँ, और Vision11 ऐप पे मेरा खेलने का सबसे बड़ा रीजन भी आप लोगों को बता देता हूँ कि मैं यहाँ पे क्यों खेलता हूँ। देखिए Vision11 एप्लीकेशन पे खेलूंगा और अगर यहाँ पे मैं कॉन्टेस्ट ज्वाइन करूंगा ना, तो अदर एप्लीकेशन जो हेड टू हेड कॉन्टेस्ट सत्तावन सौ पचास का होता है, जहाँ पे दस हजार की विनिंग होती है, वो सेम कॉन्टेस्ट यहाँ पे इक्यावन सौ निन्यानवे का मिल जाता है, जिससे मेरी सेविंग होती है लगभग पांच सौ रुपए की, खेलने से पहले ही हो गई। पांच सौ पचास का जो हेड टू हेड का कॉन्टेस्ट होता है, जहाँ पे हजार रुपए की विनिंग होती है, यहाँ पे पांच सौ पंद्रह का है, तो पैंतीस रुपए की मेरी सेविंग हो जाती है। तो जो चीज मेरे को सस्ते दाम में मिल रही है तो उसकी मैं ज्यादा क्यों दूं, और आप खुद भी समझदार हो इस चीज के, तो इसलिए मैं विजन पे खेलता हूँ। साथ में यहाँ ओल्ड रूल के अकॉर्डिंग टीम बनती है तो कॉम्पिटिशन भी थोड़ा कम मिलता है, इसलिए Vision11 ऐप को वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन से डाउनलोड करो, डिपॉजिट करो, खेलो यार, बहुत ट्रस्टेबल हो चुकी है और सही में विनिंग करनी है ना तो आ जाओ।
और यहाँ पे अगर आप team देखोगे ना तो आर गुरबाज को रखा है, शिखर धवन, नीतीश राणा, वेंकटेश अय्यर को रखा है, Russell, Sam Curran, Sunil Narine, Matthew Short के साथ मैं यहाँ पे गया हूँ क्योंकि ये कंप्लीट team है। यहाँ पे टिम साउदी है, अर्शदीप सिंह है और शार्दुल ठाकुर है। तो ये मेरी Vision11 की team है। मैथ्यू शॉर्ट को यहाँ पे रखा है, एक अच्छा पिक है। बाकी ये मेरी team है। इसमें भी अगर कुछ भी चेंज होता है आपको टेलीग्राम Sure Expert Support पे अपडेट मिल जाएगा, आप ज्वाइन करके रख लेना। कप्तान और वाइस कप्तान के लिए आज के मैच के लिए मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट पिक है सैम करन, रसेल और नारायण। नहीं सॉरी, सैम करन, रसेल और धवन। अब इसमें से मैं फाइनली कप्तान और वाइस कप्तान किसको बनाऊंगा वो टॉस के बाद अपन डिसाइड कर लेंगे। बाकी Vision11 पे आप जरूर से खेलें, इस ऐप को डाउनलोड करके रखें और बहुत बढ़िया एप्लीकेशन। तो KKR versus PBKS second T twenty IPL match detail preview यहीं खत्म होता है। और आप लोगों ने इस वीडियो को इतना टाइम दिया, प्यार दिया, उसके लिए आप सभी भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा वीडियो गाइस फुल इन्फॉर्मेटिव था, एजुकेशन पर्पज से था और मैंने आपको बोला इस ऐप पे खेलो, वहां खेलो। देखो खेलना नहीं खेलना आपका डिसीजन है, मैं कहीं से भी उस चीज के लिए फोर्स नहीं करता। आपकी इच्छा हो तो खेलो, अदरवाइज मत खेलो। पर जाते जाते वीडियो पे लाइक कर जाना, चैनल सब्सक्राइब कर जाना और टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। ठीक है भाइयों, नमस्कार।